अस्सलाम वालेकुम जी। इस लेसन में हम देखेंगे कि component की स्टेट्स कैसे बनाई जा सकती हैं और उसकी क्या इंपॉर्टेंस है when designing a website और एप्लीकेशन। तो अगर आप यहाँ पे देखें, मेरे पास एक ui किट है, मैं इसको प्ले करता हूँ और देखते हैं कि जो स्टेट्स हैं वो क्या चीज़ है। सो, यहाँ पे हमारे पास ऊपर एक मेन्यू है और इस मेन्यू के ऊपर जब मैं होवर करता हूँ सो इसकी स्टेट चेंज होती है, ठीक है। So this is not the actual website, this is just a prototype और हम ये डिफरेंट स्टेट्स सेट कर सकते हैं Adobe XD के अंदर। तो यहाँ पे लेट्स लर्न कि इसकी स्टेट्स कैसे सेट की जा सकती हैं। तो मैं यहाँ से टेक्स्ट लेता हूँ और मैं लिखता हूँ जी मैगज़ीन, ठीक है। इसका हम यहाँ से एक टाइप फेस सेट करते हैं, that is going to be Poppins, और इसको मीडियम सेट करते हैं, इसका कलर थोड़ा सा डार्क करते हैं, ठीक है जी। इसको जूम इन कर लेते हैं। So this is going to be the normal state और इसकी हम स्टेट चेंज करना चाहते हैं। तो मैं क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से इस component के जो प्लस का आइकॉन है इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। तो ये इसकी डिफ़ॉल्ट स्टेट हमने सेट कर दी। मैं दोबारा से इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से इसकी होवर स्टेट सेट करते हैं, ठीक है। तो इस वक्त हम दो स्टेट्स क्रिएट कर चुके हैं, लेकिन फिल वक्त के लिए दोनों स्टेट्स बिल्कुल सेम है। तो अगर आप देखेंगे डिफ़ॉल्ट स्टेट में आपको क्या नज़र आएगा, वो भी बिल्कुल वैसी ही है जैसे कि होवर स्टेट है। तो होवर स्टेट को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। सो, हम यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ इसका जो टेक्स्ट है, जो टेक्स्ट कलर है, इसको चेंज करते हैं, ठीक है। So this text colour is going to be this one, ठीक है। और यहाँ पे एक आर्ट बोर्ड क्रिएट कर लेते हैं सिर्फ इस चीज़ को टेस्ट करने के लिए, ठीक है जी। इसको नाम दे लेते हैं स्टेट, और मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ और इसको बाकी डिफ़ॉल्ट स्टेट में वापस लेके जा रहा हूँ, ठीक है जी। इसके बाद मैं इस दोबारा स्टेट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से प्रोटोटाइप में जाता हूँ, ठीक है। और प्रोटोटाइप में जाने के बाद हम इस डिफ़ॉल्ट स्टेट पे एक इंटरेक्शन सेट करते हैं। इंटरेक्शन क्या है, मैं इस इंटरेक्शन पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से मैं ट्रिगर सेट करता हूँ, that is going to be hover, ठीक है जी। और यहाँ से मैं सेट करता हूँ जी टाइप जस्ट अ ट्रांजिशन, और बाकी सारा कुछ मैं इसका नन कर लेता हूँ, ठीक है। और बिल्कुल ऐसे ही मैं होवर पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ से भी हम एक इंटरेक्शन सेट करते हैं, that is going to be the hover. Transition state set करते हैं कि जब इसके ऊपर कर्सर होवर किया जाएगा तो इसकी स्टेट चेंज हो जाएगी डिफ़ॉल्ट स्टेट। और बिल्कुल ऐसे ही डिफ़ॉल्ट स्टेट पे जाते हैं और दोबारा से इसकी इंटरेक्शन ऐड करते हैं और यहाँ से इसकी जो डेस्टिनेशन स्टेट है वो हमने चेंज नहीं की थी, so this is going to be the hover state. वापस जाते हैं डिफ़ॉल्ट एंड होवर स्टेट, ठीक है। इसको प्ले करते हैं यहाँ से और मैं सिंपल अपना कर्सर इसके ऊपर लेके जा रहा हूँ और ये अपनी स्टेट को चेंज करे, ठीक है। तो इसकी होवर स्टेट क्या है, हमने सिर्फ इसको कलर असाइन किया था एंड नथिंग एल्स, और जिसकी डिफ़ॉल्ट स्टेट है and that is the black colour. So इस तरह से आप अपनी स्टेट्स को चेंज कर सकते हैं। और अगर हम इसकी बैक साइड पे एक रेक्टेंगल ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि आपने उस एग्जांपल में देखा, तो इसमें हम क्या करेंगे, वापस डिज़ाइन में जाते हैं, मैं इस लेयर को सेलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ से इसकी होवर स्टेट पे क्लिक करते हैं और इसमें एक स्केयर ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ से एक रेक्टेंगल क्रिएट करता हूँ, इसको यहाँ पे प्लेस करता हूँ, ठीक है। इसका कलर हम यहाँ से चेंज कर लेते हैं, and that is going to be a green colour, right. इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ और इस पे क्लिक करने के बाद डबल क्लिक करते हैं इसको और यहाँ पे उसको पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। और इस लेयर को राइट क्लिक करके सेंड टू बैक कर देते हैं और ये जो टेक्स्ट का कलर है इसको कर देते हैं जी वाइट और यहाँ से इसका स्टाइल मज़ीद बोल्ड कर देते हैं, ठीक है जी। और ये जो आर्ट बोर्ड है इसको यहाँ से साइड पे लेके जाते हैं, आर्ट बोर्ड क्रिएट करते हैं, that is going to the pixel three X, ठीक है। और पिक्सल थ्री एक्स के अंदर हम अपने इस बटन को प्लेस करते हैं और इसकी जो स्टेट है वो डिफ़ॉल्ट स्टेट इस वक्त के लिए सेट कर लेते हैं। इसको यहाँ से प्ले करते हैं and let's see what are the results. ये एक डिफ़ॉल्ट स्टेट है और जब हम इस पे होवर करेंगे so this is the hover state of this component, ठीक है। सो कुछ इस तरह से आप अपनी स्टेट्स क्रिएट कर सकते हैं और उस पर एक ट्रांजिशन अप्लाई कर सकते हैं। So see you in the next lesson, thank you so much.